स्वागत है आपके अपने चैनल study maker.99 में। दोस्तों आप सभी को जैसा कि पता है, इस चैनल के माध्यम से आपको एसएससी जीडी और एसएससी सीजीएल की बेहतर तैयारी करवाने के लिए हर सब्जेक्ट के एक पर्टिकुलर वीडियो अपलोड की जाती है। रोज सुबह सात आठ बजे आपके लिए मैथ की, शाम को रीजनिंग की आठ बजे और दोपहर में एक बजे जीके जीएस की वीडियो अपलोड कराई जाती है। तो अगर आप चैनल पर नए हैं, पहली बार चैनल से जुड़े हैं, तो सब्सक्राइब और एक वीडियो को लाइक जरूर कर दें। पहला को जितने भी इस वीडियो में क्वेश्चन कराए जाएंगे वो सभी के सभी क्वेश्चन एक से चार बार क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं, वही यानी कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपके लिए करवाए जा रहे हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने है, ठीक है। तो क्वेश्चन को पढ़ते हैं और एक एक का आंसर बिल्कुल स्पेशल तरीके से आपको बताए जाएंगे। तो वीडियो के अंत तक जरूर से बने रहें, क्योंकि आपने थोड़ा सा भी स्किप किया तो आपका बहुत मेन पार्ट छूट सकता है। तो पहला क्वेश्चन आपके सामने, निम्नलिखित में से कौन सी गैस अम्ल वर्षा एसिड रेन का कारण बन सकती है? अम्ल वर्षा एवं एसिड रेन का मतलब आप नहीं समझते हैं तो इसकी पूरे अम्ल वर्षा, क्षार, धातु, दुर्विकिरण क्या होता है, इन सभी की पर्सनल वीडियो बन गई है, आप चैनल से आगे बातें देख सकते हैं। Option number P C O two या सी ओ एस ओ टू या एस सी एच फोर, इनमें से आपको कोई एक आंसर बताना अगर आप आता है तो कमेंट बॉक्स में आप जरूर बताएंगे। यहाँ पर शो करेंगे तो आपका राइट आंसर हो जाएगा option number C S O two. क्या होगा राइट आंसर? एस ओ टू आपका राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का, ठीक है। तो इस प्रकार के क्वेश्चन आपके लिए क्वेश्चन SSC GD type के क्वेश्चन में पूछे जाते हैं, ठीक है। तो दूसरा क्वेश्चन आपके सामने है, निम्नलिखित में से किस पदार्थ में सबसे अधिक विशिष्ट ऊष्मा होती है? लोहा में होती है या तांबा या पारा या पानी? इनमें से चार ऑप्शन में से आपको किसी एक का जवाब देना है, वो कि आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं अगर आपको आता है तो। नहीं आता तो यहाँ पे देख लीजिए आपका आंसर हो जाएगा पानी। आपका आंसर क्या हो जाएगा? पानी आपका कठोरता में हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर, अब क्वेश्चन नंबर हम देखते हैं थ्री, यानी कि विश्व स्वच्छता संगठन यानी कि डब्ल्यू एच ओ, जो कि एक अपने भारत देश की विश्व स्वच्छता संगठन समिति है, जिसको आप बोलते हैं डब्ल्यू एच ओ, इस नाम से भारत के लोग ज़्यादा जानते हैं इस संस्था को। तो उसकी इस संस्था यानी कि स्थापना कब की गई थी वो आपको बताना है, या उन्नीस सौ अड़तालीस, उन्नीस सौ पैंतालीस या उन्नीस सौ छियालीस या उन्नीस सौ सैंतालीस, इनमें से आपको किन्हीं एक उत्तर सही है वो आपको चुनना है। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ अड़तालीस। आपका देश आज़ाद हुआ था उन्नीस सौ छियालीस में और इसको दो साल बाद यानी कि उन्नीस सौ अड़तालीस में प्रारंभ कर दिया गया, यानी कि स्थापना कर दी गई थी।
ऑप्शन नंबर आपका चौथा हो जाएगा, शरीर के आंतरिक अंगों का परीक्षण किस उपकरण द्वारा किया जाता है? शरीर के आंतरिक अंगों का परीक्षण किस उपकरण द्वारा किया जाता है? इसका राइट आंसर आपको बताना है। इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफी या इंडोस्कोप या स्टेरियोस्कोप या माइक्रोस्कोप, इनमें से राइट आंसर आपको बताना है। ठीक है, तो इसका हो जाएगा इंडोस्कोप। देखिए स्कोप एक आपका पूरा एक संस्था है जिसमें आप देख परीक्षण किया गया इन इस इन इंडोस्कोप द्वारा शरीर के आंतरिक अंगों का परीक्षण किया जाता है। ऑप्शन नंबर पाँच आपके सामने। चर्चित किताब हैमलेट किसके द्वारा लिखी गई थी, वो आपको बताना। तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा सिंपल सा विलियम शेक्सपियर। किसने लिखी थी? विलियम शेक्सपियर की अनेक अनेक किताबें आपको बुक्स मिल जाएंगी। Option number seven, Uber cup का संबंध किससे है? विश्व बैडमिंटन महिला या विश्व बैडमिंटन पुरुष या विश्व टेनिस महिला या विश्व टेबल टेनिस पुरुष। राइट आंसर आपका हो जाएगा विश्व बैडमिंटन महिला से। ठीक है, इस प्रकार क्वेश्चन पूछा जाता है। ऑप्शन नंबर सेवन, सिंधु घाटी लिपि की सूचना स्रोत ज्ञात कीजिए। आभूषण से या महरों से या मूर्तियों से या खिलौने से। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा महरों से। क्वेश्चन नंबर आठ आपके सामने, कौटिल्य का संबंध निम्नलिखित में से विश्वविद्यालय से था, यानी किस विद्यालय से? वैशाखी विद्यालय से, नालंदा विश्वविद्यालय या पाटलिपुत्र विश्वविद्यालय या तक्षशिला से। आपको राइट आंसर बताना है। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा तक्षशिला विश्वविद्यालय से संबंध था। ऑप्शन नंबर नौ आपका सामने है। निम्नलिखित में से किस सिख गुरु के जहांगीर की मृत्यु दंड प्राप्त है? तो इसका आपका राइट आंसर है गुरु अर्जुन देव। गुरु अर्जुन देव का आपका राइट है। देखिए आपको बताया कि SSC GD और जीएस के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराए जा रहे हैं। अगर आपने अभी तक वीडियो देखी है तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर दें। दसवां क्वेश्चन और इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन आपके सामने है, निम्नलिखित में से किसने मुगल काल में ऐतिहासिक विवरण लिखा? इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा, इसका आपको बताना है कमेंट।